कौन बनेगा करोड़ पती चौदल के मंच पर अमिताप बच्चन अक्सर शो के कंटेस्टंट संग बातचीत में कई अनसुने किस्से सुनाते हैं। कभी खुद तो कभी अपने परिवार से जुड़ी दिल्चस्प कहानिया बताते हैं। लेकिन इस बार बिग बी ने के बीसी के मंच पर क्रिकेट मनसूर अली खान पतोदी के बारे में बात करते हुए उनके संघशों और सफलता को याद किया। अभिनेत्री शर्मिला टैगोर के पती और अभिनेता स्याफ अली खान के पिता मनसूर अली खान पटोदी भारतिय ख्रिकेट के सफल खिलाडियों में से एक हैं के बीसी चौदल के हालिया एपिसोड में अमिताब बच्चन ने उन्हें याद करते हुए उनके एक्सिडेंट के बारे में बताया जिसने उनकी आगे बरती जिंदगी पर ब्रेक लगा दिया था लेकिन मनसूर अली खान की जेदौर उनके जुनूर ने उन्हें रुपने नह हो दी थी उन्हें गाड़ी चलाने में यहां तक की पानी का गिलास भरने में भी दिक्कत होती थी इन कठिनाईयों का सामना करते हुए उन्हें लगा कि शायद उनका क्रिकेटिंग करियर अब खत्म हो गया है लेकिन उन्होंने अपने हालातों को अपने खेल को और सबसे ज़्यादा अपनी सोच को चैलेंज किया एक चुनौती दी और खुद को इसका आबिल बनाया कि वो नित्रित्व में भारत ने पहली बार विदेशी धर्ती पर एक क्रिकेट टेस्ट सीरीज जीती उन्हें क्रिकेटर का नाम था मनसूर अली खान पटौदी डेवियो और सज्जनो मनसूर अली खान पटौदी ने दुनिया को यह बता दिया कि अगर आप अपने मन की आँखों से अपने लक्षे को देख सकते हैं तो दुनिया की कोई ताकत आपको अपने लक्षे से दूर नहीं रख सकती है